आज जिस चर्चा पर, तईस मार्च की घटना पर जो हम लोग आज चर्चा कर रहे हैं, उस दिन की घटना, उस दिन की घटना, सभी मानी विधायक जो यहां बैठे हैं, सब के लिए शर्मशार करने की बात थे हैं. लेकिन अभी मान जी साब बहुत आधनी हैं और 36 साल से हैं, फूटेज, सीसे टीवी कैमरा का फूटेज देखिएगा, जो नेश सदस्या थी, वो जरूर मंच बगए थे, लेकिन कुर्सी पर नहीं बैटे थे, कोई कुर्सी पर नहीं बैटा है, बिलकुल गलत सदन में गलत च आप मानिय सदस बीच में कोई नहीं बोलेंगे, जब बार बार आसन कह रहा है, तो फिर सांती बनाए रखिये, और जो और चीज़ कहेंगे, कि अगर बार बार आसन के आगड़ा के बाद भी बोल रहे हैं, मानिय सदस्या ये उचित नहीं है, अभी बैटिए आप, अभी ब बैटिए अभी, बोलेंगे, बनेश्चित तोर पर उस समय अध्यक्ष महोदे कुसी पर नहीं थे, जो काला कानून भी लाया था, जो जन्ता के हित में नहीं था, उसका विरोध करना हमारा करता भी होता है, ये बात मानते हैं, लेकिन वो पहली बार जीते हुए विधायक थ और वो मा बहन के रूप में हैं, बहन के रूप में हैं, और वो होँश्यमानी थे, बिना मा बहन के, कोई भी व्यक्ति बिना महिला के इस धर्थी पर नहीं हो सकता चाहे हम हो या कोई भी सलस्य हो, इसलिए उनको सम्मान देना हम लोग का पहला करता है, और यहीं से मेसेज कि महिलाओं को सम्मान नहीं करेंगे वो रूप भगवती का भी होती है सब लोग को हम लोग पुणाम करते हैं लेकिन फिर भी उस दिन जो घटना घटी विपक्ष का काम है विरोध करना जब घटना इतनी बढ़ गई क्या संसिदी कारमंत्री हमारे आदर्नी विजे कुमार च लहीं थी उसके बाद भी बैट के बात नहीं किये यह उनको करना चाहिए था ताकी हम लोगों को यह लगता कि आज सरकार भी इस काला कानून को बहुत करना चाहती है ठीक है विपक्ष बहुत मार हुआ है जब आप लोग भी विपक्ष में थे मैंने देखा है इसी विदान सवा में आप लोग भी किस तरह से हला करते थे विरोध विपक्ष का काम है करना लेकिन बैट के सब चीज़ बात करके होता तो बहुत ही अच्छा रहता और सदन की गरिमा बढ़ती फिर भी जो भी हुआ उस दिन घटना तो बहुत शर्मशार है जहां भी जाते हैं चर्चाएं होती है आपको एक बात बता दें जिस तरह से मानी विधायक को जनता चुन के भेशती है अगर किसी भी विधायक को कोई पुलीस से लाठी मारता सिर्व विधायक को नहीं पीटता पूरी जनता बिहार के जनता को पीटता है या बहुत ही शर्मशार है पुरे बिहार को करने वाला इसलिए इस पर बहुत गंभीरता से चाहे पक्छो भी पक्छो इसको सोचना पड़ेगा चुछ सभी विधायक चुनके आते हैं किसी को भी लाठी लगे उससे जूता से पीटा जाए बिल्कुल यह कभी नहीं होना चाहिए नहीं तो इत्यास हम लोग किसी भी विधायक को किसी भी मंतरी को किसी को माफ नहीं करेगा जनता कि आप लोगों ने उसके लिए क्या किया आप लोगों सब को सोचना होगा शर्गल्टिया हुई हैं हम मानते हैं लेकिन कारवाई सही होना चाहिए चुकि जनता बिहार की आपको फुरे देश की देख रही है बीच में जलतू जो महिलाए गई है मंच पे हम मानते हैं को उनको खेत प्रकट करना चाहिए लेकिन जो पुलीस कर्मी जिस तरह से मानी विधाय को उठाल के पीटे हैं उस पर कड़ी से कड़ी कारवाई सरकार को भी करना चाहिए और आसन से भी हम मानी अर्द्यक्स आगरा करेंगे आपको निर्देशित करना चाहिए कि फ्यूचर में कभी परिपाटी ना बने कभी आप पक्षुए रहे और हम सत्ता में रहें तो हम भी वही काम बद्दा लेने की बाव से करें यह परिपाटी पुरे बिहार के लिए पुरे जनता के लिए अच्छा नहीं है इसलिए हम आगरा करेंगे और आप आसन पर बिस्वास है कि आपको मैं बहुत दिन से जानता हूँ आप नियाय करेंगे बिहार की जनता के हित्मे विधायक के सम्मान के लिए पूरे सम्मान के साथ हम इनी चंद सब्दों के साथ अब आप विराम करते हैं चुकि शमय बहुत हो गया है धन्यवाद नए नए अनुमती नहीं है बचिया स्री अक्तरूल इमान